पश्चिम बंगाल ने आज आखिरकार कई सालों से चले आ रहे रसगुल्ला वॉर में ओडिशा को हराते हुए जीत हासिल कर ली है। दोनों ही राज्य इस बात का दावा करते आ रहे थे कि उनके राज्य में रसगुल्ले का सबसे पहले निर्माण किया गया था, लेकिन आज पश्चिम बंगाल को रसगुल्ला निर्माण के लिए भौगोलिक पहचान जीआई मिल गई है। आधिकारिक तौर पर अब यह कहा गया है कि रसगुल्ला एक बंगाली आविष्कार है। जीआई टैग यह सुनिश्चित करता है कि केवल पंजीकृत और अधिकृत यूजर्स ही प्रोडक्ट के नाम का इस्तेमाल कर सकते हैं। रसगुल्ला वॉर की शुरुआत 2015 के सितंबर महीने में उस वक्त हुई थी, जब ओडिशा सरकार ने रसगुल्ला दिवस मनाने का ऐलान किया था। ओडिशा की तरफ से तर्क दिया गया था कि कहानी के अनुसार रथ यात्रा के दौरान जब भगवान जगन्नाथ अपनी पत्नी लक्ष्मी जी को घर में अकेला छोड़कर चले गए थे तब मां लक्ष्मी उनसे काफी नाराज हो गई थीं। उसके बाद मां लक्ष्मी ने भगवान जगन्नाथ को घर में घुसने से रोक दिया था। ऐसे में लक्ष्मी जी को मनाने के लिए जगन्नाथ ने उन्हें रसगुल्लों से भरा एक कटोरा दिया था और यहीं से रसगुल्लों की उत्पत्ति हुई थी। ओडिशा सरकार की ओर से दिए गए इस तर्क को पश्चिम बंगाल ने खारिज करते हुए कहा था कि रसगुल्लों का निर्माण जमे हुए दूध, दही से होता है। उस दूध को हमेशा से ही अशुद्ध माना जाता रहा है, इसलिए इसे भगवान में भी नहीं चढ़ाया जाता। ऐसे में भगवान जगन्नाथ मां लक्ष्मी को खुश करने के लिए उन्हें रसगुल्ला दे ही नहीं सकते। रसगुल्ला वॉर जीतने के बाद पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने ट्वीट कर खुशी जाहिर की। उन्होंने कहा, हम सब के लिए बेहद ही मीठी और अच्छी खबर है। हमें इस बात पर बहुत गर्व और खुशी है कि रसगुल्ले को लेकर बंगाल को जीआई दे दिया गया है। हमें रसगुल्ले के लिए स्टेटस मिल गया है।